हेलो स्टूडेंट, आप सभी इस न्यूज़ से परिचित होंगे कि आपके जो एग्ज़ाम प्रैक्टिकल हैं वो 22 से 30 तक होने हैं और जो आपके एग्ज़ाम जो शेड्यूल थे 23 से थे और जो सेकेंड ईयर के थे वो 26 से होने थे, वो अब अगस्त में होने हैं। और इस न्यूज़ को सुनकर सभी स्टूडेंट्स के मन में एक उल्लास जागा होगा और वो मैंने ग्रुप में भी देखा है, सभी के चेहरे पर एक स्माइल है, खुशी है कि हमारे एग्ज़ाम बढ़ गए हैं और जो तैयारी हमारी कम थी वो अब हम अच्छी तैयारी कर सकते हैं। लेकिन स्टूडेंट, मैं आपको यहाँ पर इसलिए भी चेताना चाहता हूँ कि ये एग्ज़ाम से पहले ऐसी न्यूज़ आती भी है। अच्छा है जो स्टूडेंट तैयारी करना चाहते हैं, जिनको कम समय मिला था, वो इस वक्त में अच्छा तैयारी कर सकते हैं। बट आपको ये ध्यान रखना होगा, इस बात से सचेत रहना होगा कि कहीं आपका जो वक्त, आपको जो मानो 10 दिन एक्स्ट्रा और मिले हैं, कहीं ऐसा ना हो कि वो यूँ ही चला जाए। मैं आपको एक वाक्य बताना चाहता हूँ। एम टेक फर्स्ट ईयर था मेरा और पहला सेमेस्टर था, तो उस समय मैं कंपटीशन में लगा हुआ था। तो शायद मेरे जहन में ये विचार नहीं था कि मुझे पेपर देने हैं या नहीं देने हैं। मुझे मतलब उस समय मैं पूरी तरह से प्रैक्टिकल में पूरी तरह से जो एग्ज़ाम था, कंपटीशन था, उसमें मैं व्यस्त था। तब अचानक से न्यूज़ आता है कि मेरा जो पेपर है वो अक्टूबर में होने थे, 22 अक्टूबर से। ये मैं आपको 2018 की बात बता रहा हूँ, ठीक है। तो उस समय मुझे एकदम से लगा कि पता नहीं मैं तैयारी कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा। मैं तैयारी में लग गया, करीब 20 दिन या 22 दिन थे मेरे पास में, तो मैं तैयारी करने के लिए जुट गया पूरी तरह से। जब मैं करने लगा तो मुझे ये महसूस हुआ कि मेरा जो तैयारी है वो उतना नहीं हो पाया है जितना मैं एग्ज़ाम को अच्छा कर सकूं, मात्र पास नहीं अच्छा कर सकूं। तो उस समय क्या हुआ, एग्ज़ाम जैसे मानो 10 दिन बचे थे उस एग्ज़ाम के, तभी न्यूज़ आया कि आपका जो एग्ज़ाम है वो 20 और 22 दिन बढ़ चुका है। तो इस बात को सुनकर मुझे काफ़ी खुशी हुई और उस खुशी में मैं ये मान के चलो कि मैंने पूरी रात मूवी देखी, 3-4 पिक्चर कंप्लीट की। उसके बाद में लेकिन उसके साथ में मैंने प्लान बनाया कि एक रात है, कोई नहीं, हर्षोल्लास के साथ में जी लीजिए, क्योंकि इंजीनियरिंग लाइफ में हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा मूवी देखते हैं, क्रिकेट खेलते हैं या और भी एक्टिविटी जो हमारी होती है हम करते हैं, और ज़्यादातर हम एग्ज़ाम से पहले ही पढ़ते हैं। ये हमारे साथ में ज़्यादातर कहीं ना कहीं हमारे ये नेचर में बस चुका है।
तो जब 20 दिन मुझे मिले थे एक्स्ट्रा, तो उसको फिर मैंने प्लान किया और प्लान करने के साथ में एक एक दिन को अच्छे से नोट्स के साथ बनाए और उनका अच्छे से तैयारी किया। तो जो मुझे जो मुझे महसूस हुआ था कि मैं अच्छा कर सकता हूँ, वो मेरा रिजल्ट देखने को मिला कि हाँ, मैंने वाकई अच्छा किया था। तो मेरे पास में एमटेक को और ज़्यादा समझने का मौका मिला और एग्ज़ाम में और अच्छे मार्क्स लेने के लिए मुझे एक तरीके से और एक्स्ट्रा टाइम मिला। तो डिपेंड ये करता है कि आप लोग इस समय अपने समय का किस तरीके से सदुपयोग कर पाते हैं। आप इंजॉय कीजिए, आपके पास में इंजॉय करने के लिए काफ़ी समय है, बट उसके साथ ही आपको 8 से 10 घंटे, जैसे मैं तो ये बात बोलूँगा कि आपके एग्ज़ाम जैसे ही आपके मानो ये न्यूज आया है कि अगस्त में होंगे, आपको 10 या 12 दिन मिल गए हैं, तो उसमें आपको कोशिश ये करनी है कि ज़्यादा से ज़्यादा अब जो नहीं कर सकते थे अब वो करने का आपके पास में मौका है। और सबसे पहले आपके पास में इस समय कोई एक्सक्यूज नहीं होना चाहिए कि मैं इस बार एग्ज़ाम में अच्छा नहीं कर पाया। तो आपके सामने ये जो समय का एक तरीके से आपको जो बोनस मिला है, इस बोनस को दोनों हाथों से लपको और उसको फिर एक अच्छे अवसर के रूप में उसको तब्दील कर दो। तो मैं जो आपको इस वीडियो के माध्यम से यही समझाना चाहता हूँ कि जो अब आपको जो एग्जाम के लिए जो समय मिला है उसमें जी तोड़ मेहनत करो और अच्छे नंबर लेके आओ, कंसेप्ट बनाओ और सभी जिस तरीके से जो पैटर्न है, ठीक है, उसको अच्छे से समझो और एक अच्छे से इंजीनियरिंग को समझो डेप्थ में कि इंजीनियरिंग है क्या है, ठीक है। आप इंजीनियरिंग करने चाहते हैं, देखो जो फाइनल ईयर की स्टूडेंट हैं उनको तो प्लान करना चाहिए कि मुझे एसएससी जेई देना है या और भी जो यूपी के स्टेट लेवल के एग्ज़ाम निकलते हैं उनको देना है, या मुझे बीटेक करनी है, या फिर मुझे किसी गवर्नमेंट सेक्टर में या प्राइवेट सेक्टर में जाना है। तो उस तरीके से आपको प्लान करना है। और प्लान करने के साथ ही आपको ये ध्यान रखना होगा कि आपको डेप्थ नॉलेज हो सब्जेक्टों की, जैसे आपके पास में एस्टीमेट करना आना चाहिए, ठीक है, और जो आपने सब्जेक्ट पढ़े हैं सिविल इंजीनियरिंग के सभी, जियोटेक हो या सर्वे हो या हाईवे हो, ठीक है, या सी एम ए डी हो, ठीक है, या स्टील स्ट्रक्चर हो, और पीछे भी आपने जैसे मानो पढ़े हैं बिल्डिंग मटेरियल पढ़ा हो, उसकी सबकी नॉलेज होनी चाहिए। बट मैं इस समय नहीं कहूँगा कि आपको इन सबकी नॉलेज करने की आवश्यकता है। फिलहाल आप, आपको इस समय अपने जो सब्जेक्ट हैं जो इस एग्जाम में पूछे जाएंगे उनको बहुत अच्छे से पकड़ बना लो। जो आपके ऑब्जेक्टिव हैं उन्हें जो आप मानो उस इस समय 100 100 200 लगा पाए हों उन्हीं को आप तब्दील कर दो, 500 1000 क्वेश्चन लगा लो। आपको ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि अब क्वेश्चन कहीं से पूछा जाए मैं करके रहूँगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको प्लान करना है और टाइम का सही सदुपयोग करना है। कोशिश यही करनी है कि अच्छे मार्क्स आए, क्योंकि सबसे पहली प्राथमिकता इस समय ठीक है, वो मार्क्स हैं। वैसे देखो मैं ये नहीं कहूँगा कि मतलब नंबर अच्छे होने चाहिए जिससे ही पता चलता है कि स्टूडेंट की क्वालिटी कितनी है या वो कितना जानता है। बस एग्जाम से पहले मैं यही कहूँगा कि एग्जाम से पहले जो नंबर हैं वो हमारे बहुत कुछ दर्शाते हैं। देखो कहते हैं ना, कंसेप्ट अलग है, कंसेप्ट के लिए आपको पाँच से छः महीने मिलते हैं, बट एग्जाम का जो टाइम होता है उस समय आप जितना ज़्यादा हो उनको पढ़ के समझ के आपको लिखना होता है, ठीक है। नंबर भी अच्छे आए हमारे और साथ के साथ में हमारे कंसेप्ट भी मजबूत होने चाहिए, ठीक है। तो इसी मकसद से मैंने वीडियो बनाया है कि आपको खुशी होनी चाहिए, आप एंजॉय कीजिए, बट उसके साथ में आपको सचेत रहने की आवश्यकता है कि ये समय ऐसे ही गुजरे नहीं। आपको जैसे मानो आज बीस तारीख है, आपको प्लान बनाना है कि 21 को क्या करना है, 22 को क्या करना है, 23 को क्या करना है, 24 को क्या करना है। एक एक दिन आप अपने कैलेंडर पर या एक टाइम टेबल बना बना लीजिए, ठीक है, कि मानो 22 को मुझे ये है, ये सब्जेक्ट और ये सब्जेक्ट मुझे कंप्लीट करने हैं 22 को, फिर 23 को मुझे इनका रिवीजन करना है, 24 को मुझे फिर मैं एक सब्जेक्ट एक सब्जेक्ट को उठाऊंगा या दो सब्जेक्ट को उठाऊंगा, फिर उसके थ्योरी पढ़ूंगा, फिर उसके मैं क्या करूंगा, ऑब्जेक्टिव लगाऊंगा। इस तरीके से पूरा डे बाय डे हमारे पास में प्लान होना चाहिए। अच्छे से पढ़ना सीखो जिससे आपको हेल्प मिलेगी। कोई गवर्नमेंट एग्जाम में भी जब आप बीट करोगे तो आप आसानी से वहां पर भी नंबर लेके आ सकते हैं, ठीक है। ध्यान रखो कि यहाँ जो कंसेप्ट तैयार हो जाएंगे आपके इसी समय, तो वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। ओके, तो आप अच्छे से तैयारी कीजिए और अच्छे से इंजीनियर बनिए। फाइनल ईयर स्टूडेंट हैं उनको मैं बेस्ट विशेष देना चाहूँगा, और बाकी जो सेकेंड ईयर में या फर्स्ट ईयर के जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं वो कोशिश करें कि अच्छी अच्छे से इंजीनियरिंग को समझें, इंजीनियरिंग को जानें। जैसे आप सिविल इंजीनियरिंग से जुड़े हुए हैं, ठीक है, तो सिविल इंजीनियरिंग में क्या-क्या हो सकता है, साइट पर काम कैसे कराया जाता है, क्योंकि आपको पूरे जीवन पर्यंत इसी विभाग में रहना है तो इसकी आपको कोर डेप्थ नॉलेज होनी चाहिए। ओके, तो मैं समझता हूं कि आप लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगी, ठीक है। तो आप मेहनत करें और अच्छा करके दिखाएं। मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छा करेंगे और अपने कॉलेज का भी और अपने पेरेंट्स का भी, अपने गांव का भी नाम रोशन करेंगे। Okay, thank you.